Principle of superposition. Gravitational force भी हमारे पास देखो अलग अलग मासेस के कारण अलग अलग लग सकते हैं। जैसे हमारे पास मान लो एक ये मास रखा हुआ है और यहाँ पे दो तीन और अलग अलग मासेस हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर जो फोर्स लग सकता है वो इस तरफ लग सकता है, मान लो वो आ जाता है एफ वन, है ना। ये होगा मान लो मेरे पास, मैं इसको बोल देता हूँ एम वन है, ये मेरे पास एम टू है, ये एम थ्री है। तो इसके ऊपर एफ वन लगा रहा है एम वन, दूसरा वाला लगा देगा लेट से इस वाले ने लगा दिया हमारे पास एफ टू, और तीसरे वाले ने हमारे पास लगा दिया इस तरफ लेट से उसको बोल देता हूँ एफ थ्री। तब फोर्स में वेक्टर एडिशन होता है, तो मैं इसके बाद बोलूँगा भाई इसके ऊपर जो भी नेट फोर्स लग रहा होगा उसकी वैल्यू हो जाती है F one plus F two plus F three. बहुत ही ऑब्वियस सी चीज़ है, बस इसमें हमें यही समझना है कि अगर मैं यहाँ पर एक मास लेके आ गया है ना, मान लो पहले सिर्फ यही वाला मास था और अगर मैं दूसरा मास मैंने यहाँ पे रख दिया तो इस वाले फोर्स में कोई कमी नहीं आएगी। बस ऐसा हो जाता है कि हमारे पास एडिशनल एक फोर्स और ऐड हो जाता है, तो अब दोनों के कारण नेट रिजल्टेंट फोर्स कुछ मान लो ऐसा आ जाता है। आप ऐसा मत बोलना कि भाई इसका फोर्स कम हो गया, इसका फोर्स उतना का उतना ही रहेगा, इसने कुछ अपना फोर्स अलग ऐड कर दिया, इसने अपना कुछ फोर्स अलग ऐड कर दिया, और नेट फोर्स की वैल्यू चेंज हो जाती है। इंडिविजुअल फोर्सेस का एक दूसरे पर असर नहीं पड़ता है। Two point masses m and alpha m are separated by a distance r. Another mass m naught is placed on the line joining them at a distance x from the mass m such that it experiences no gravitational force. Find the value of x as function of r and alpha. तो देखो यहाँ से x distance पे, बेसिकली यहाँ पर x distance पे हमने कुछ मास रख दिया है m naught. अब यहाँ पर ये m naught रखा है, इसको दोनों मास खींचेगा, ये भी खींचेगा, ये भी अपनी तरफ खींचेगा। तो इसके ऊपर लेट से एक फोर्स लगता है इस तरफ F1, दूसरा फोर्स लगता है इसके ऊपर F2, इस तरीके से। अगर हमें बोलना है कि उसके ऊपर नेट फोर्स कुछ नहीं है, है ना, it experiences no gravitational force, इसका ये मतलब थोड़ी फोर्सेज नहीं लगे, इसका मतलब है जो दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में लगे थे इक्वल थे, कैंसिल आउट हो गया। हमारे पास यहाँ पर हमें क्या करना है भाई, F1 की वैल्यू अगर F2 करनी है तो वो एक स्पेसिफिक जगह ही होगी यहाँ पर। अगर आप उससे इधर कहीं रख दोगे तो ये वाला ज़्यादा खींच लेगा, उससे ज़्यादा इधर रख दोगे तो फिर ये फोर्स इस तरफ खींच लेगा। तो वो वैल्यू पता करने की कोशिश करो x की क्या है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है x is equal to r upon one plus under root of alpha. और ये फॉर्मूले रटने की आपको ज़रूरत नहीं है, जब भी क्वेश्चन आएगा तो इसको सॉल्व कर लेना। वैसे ऐसे क्वेश्चन आने के चांसेस कम होते हैं, पर हमें पता होना चाहिए, इसलिए हम सॉल्व करके देखेंगे। तो देखो हमें कर देना है F one is equal to F two के बराबर। एफ वन की वैल्यू कितनी हो जाती है, एफ वन की वैल्यू हो जाएगी G times M M naught upon उन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है एक्स, तो उसका स्क्वायर कर दिया।
will be equal to F two की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, ये हो जाएगा हमारे पास इन दोनों के बीच में जो फोर्स लगने वाला है उसकी वैल्यू हो जाएगी जी इंटू एम नॉट, दूसरा मास है alpha times M divided by, अब इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, ये डिस्टेंस हो जाता है मेरे पास, देखो टोटल था आर, ये था एक्स, तो ये हो जाता है आर माइनस एक्स। जैसे ही आर माइनस एक्स होगा तो यहाँ लिख दूंगा मैं आर माइनस एक्स, इसका स्क्वायर कर दूंगा। देखो बहुत सारी चीज़ें कैंसिल आउट हो जाएंगी, G M M naught, G M naught और एम, ये सब कैंसिल आउट हो जाता है। हमारे पास इक्वेशन क्या आ जाती है, आर माइनस एक्स इसका whole square will be alpha times x square. ठीक, अब देखो इसको सॉल्व करने का सिंपल तरीका है, यहाँ पे इसको एक्सपैंड मत करो, ये यहाँ पर जो है ना इसको पूरे का अंडर रूट ले दो, इसको पूरे का अंडर रूट ले देते तो मेरे पास क्या आता है r minus x is equal to under root of alpha times x, और जहाँ से ये मेरे पास आ गया तो यहाँ पर मेरे पास वैल्यू आ जाती है r is equal to x one plus under root of alpha, यहाँ पर हम इस तरीके से लिख सकते हैं, या फिर मैं बोल दूंगा कि भाई हमारे पास जो x की वैल्यू आ जाती है x is equal to r divided by one plus under root of alpha. Actually बहुत ही सिंपल था, अगर आप यहाँ पे इसको ओपन कर देते तो शायद थोड़ा सॉल्व करने में मुश्किल आ जाती। ठीक, तो इस तरीके से आप क्वेश्चन देखो, यहाँ पर कोई ना कोई एक्स एग्जिस्ट करेगा हमेशा जब वो वैल्यू आएगी इस तरीके से, जहाँ पे उसके पास नेट फोर्स की वैल्यू जीरो आती है। अच्छा, अल्फा की वैल्यू, अल्फा मतलब अगर दोनों मासेस सेम होते तो अल्फा की वैल्यू मैं वन रख देता, अल्फा की वैल्यू वन रखते यहाँ पर वन प्लस वन कितना हो जाता है टू, तो ये वैल्यू आ जाती है आर बाई टू। इसका मतलब एग्जैक्टली बीचों बीच वो पॉइंट आ जाता जो सिमेट्री से हम फील भी कर सकते हैं। Three identical point masses small m are placed at the vertices of an equilateral triangle of side A. तो हमारे पास यहाँ पर देखो अच्छा डायग्राम बनाओ इस तरीके से, सारी की सारी साइड ए रख दो। Alright, the net gravitational force on any of them will be, तो पहली बात तो क्या इनके ऊपर नेट ग्रेविटेशनल फोर्स जीरो होगा? नहीं। अब देखो इसके ऊपर क्या होगा, मान लो कोई सा भी पार्टिकल हमें सेलेक्ट करना है, मान लो मैं इसकी बात करूँ तो इसके ऊपर एक फोर्स ये वाला मास लगा रहा होगा, दूसरा फोर्स ये वाला मास लगा रहा होगा, इन दोनों के कारण नेट रिजल्टेंट फोर्स और उसका मैग्नीट्यूड हमसे पूछा है। तो बहुत ही अच्छा सवाल है, एक बार वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। एक काम करते हैं, पहले एफ का मैग्नीट्यूड पता करते हैं। हमारे पास देखो सिर्फ अगर एफ की बात करूँ तो एफ की वैल्यू आ जाती है G M M divided by A का स्क्वायर, है ना, दोनों मास एम है, इनके बीच का डिस्टेंस ए है, ये लॉ ऑफ gravitation से आ गया। सिर्फ हमें एफ थोड़ी बताना, हमें तो बताना है टोटल फोर्स कितना होगा। तो देखो अब यहाँ पर इन दोनों के बीच का एंगल भी मैं जानता हूँ, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, तो इन दोनों के बीच में जो एंगल होगा वो होगा कितना, सिक्सटी डिग्री। और इन दोनों के कारण जो हमारे पास रिजल्टेंट आने वाला है वो कुछ इस तरीके से आएगा। देखो यहाँ से ऐसे This will be the resultant R हमारे पास। तो इसको कैसे पता करूँगा? देखो अगर ये टोटल एंगल था मेरे पास 60 डिग्री, तो ये वाला एंगल कितना बचता है मेरे पास 30 डिग्री, उसका जस्ट हाफ हो जाएगा। ऑलराइट, तो ये जो F है इसका भी कॉस 30 ऐड हो रहा है, ये वाला जो F है इसका भी कॉस 30 ऐड हो रहा है, तो दोनों के कॉस 30 ऐड होकर के मेरे पास आर बन रहे हैं। तो जो आर की वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है मेरे पास two times F cos 30 degree. ठीक, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे तो 2, फोर्स की वैल्यू है G M square divided by A square, cos 30 की वैल्यू कितनी होती है वो होती है रूट थ्री अपॉन टू। तो यहाँ से हमारे पास हमारी वैल्यू आ जाती है, जो आंसर होने वाला है G M square root three divided by A square, D is the correct answer. ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है एक प्यारे से सुंदर से कलरफुल से क्रैश कोर्स का, जहाँ पे हमने 43 डेज में पूरा का पूरा सिलेबस ऐसे ही कलरफुल तरीकों से 11th और 12th का कंप्लीटली कवर किया है with lots of previous years question. Link is in the description, उसको जरूर चेकआउट करो, वहाँ पे आपको कलरफुल पीडीएफ भी मिल जाएंगी, डाउनलोड कर लेना वहाँ से। हम मिलेंगे फुल कोर्स में।